आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 35 प्रमुख वैज्ञानिकों से संबंधित क्वेश्चन आंसर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये सभी क्वेश्चन दोस्तों बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और इन 35 क्वेश्चन में से आप लोग कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर नीचे comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों, चाहे एसएससी, रेलवे, पुलिस, लेखपाल, बीएड, सभी एग्जाम के लिए। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपकी सुबह पाँच बजे वाली, दोपहर में दो बजे वाली और रात में नौ बजे वाली वीडियो जीके नाइट क्विज की, तो आपके पास एकदम से नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप इस वीडियो को तभी देख लें। ठीक है, कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर करिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और हाँ, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा तो comment बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि मैं आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड देने वाला हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हेनरी बेकुरल, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। तो ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? दूसरा क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जोसेफ लिस्टर, यानी कि right answer is option C. तो ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने। अगर यहाँ पर सी आंसर लगा रहे हैं, होमी जहांगीर भाभा, यानी कि बिल्कुल सही उत्तर क्या है। ठीक है, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? होमी जहांगीर भाभा, यानी कि right answer is option C. Question number four कह रहा है दोस्तों, E equal to M C का स्क्वायर का प्रतिपादन किसने किया था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा एल्बर्ट आइंस्टीन, यानी कि right answer is option A. तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर ए हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। पांचवा क्वेश्चन बिल्कुल सही आंसर क्या है, और पांचवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वह आपका आइंस्टीन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी कि इसरो कहाँ स्थित है? तो छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही, बेंगलोर में है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, चंद्रशेखर वेंकट नम, अ, रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था?
तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर किया है आप लोगों ने। अगर यहाँ पर ऑप्शन बी आ रहा है 1930, तो ये आप लोगों को याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है जो अभी तक अपलोड हो चुकी है, तो मैंने हर एक प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं जो अभी तक अपलोड हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ पे आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों ने comment बॉक्स में बता दिया होगा। आठवें का राइट आंसर हो जाएगा रदरफोर्ड, यानी कि ए राइट आंसर होने वाला है। नौवां क्वेश्चन है, सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुण, गुने द्रव्यमान को कहा जाता है। दोस्तों नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा चंद्रशेखर सीमा, यानी कि राइट आंसर इज बी. तो ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? दसवां क्वेश्चन दोस्तों, कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जगदीश चंद्र बोस ने, यानी कि ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है, the history of Hindu science किसकी अनुपम कृति है? बिल्कुल दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेघनाथ साहा की, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का। बारहवां क्वेश्चन दोस्तों क्या कहता है कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी? यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो रहा है, ठीक है ना, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, चलिए comment बॉक्स में बता दीजिए, क्योंकि चेचक के टीके का, टीके की खोज किसने की थी मैं कई बार बता चुका हूँ और इजी क्वेश्चन है, ये आपके लिए छोड़ देता हूँ, comment बॉक्स में सभी का आंसर आना चाहिए, ठीक है, बहुत ईजी है। यहाँ पे आंसर सी है, थोड़ा सा दिख भी रहा होगा तो आप लोग इसका आंसर लगा सकते हैं, और इस वीडियो के comment बॉक्स में मैं इसका आंसर पिन कर दूंगा, क्योंकि अगर आप इसका आंसर करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तेरहवां क्वेश्चन, किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? दोस्तों थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट, ठीक है, ये बताया था आर्यभट्ट ने, तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। की खोज किसने की थी? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखिए न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा जेम्स चैडविक, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रहवा क्वेश्चन है, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जॉन डाल्टन ने, यानी कि राइट आंसर दोस्तों आपका बी हो जाएगा।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 है, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किनकी रचना है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा चार्ल्स डार्विन, यानी कि राइट आंसर आपका ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 का। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है दोस्तों 28 फरवरी को, ठीक है। तो राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। एटीन्थ क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हेनरी कैवेंडिश, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा एटीन्थ का। क्वेश्चन नंबर 19 है, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? तो रक्त परिवहन की खोज दोस्तों किसने की थी? विलियम हार्वे ने, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन है। दोस्तों बीसवां क्वेश्चन है, एक्सरे की खोज किसने की थी? तो डब्ल्यू सी रेंटजन, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों बीसवें का। इक्कीसवां क्वेश्चन है, गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया? इक्कीसवें का राइट आंसर हो जाएगा गैलीलियो, यानी कि बी राइट आंसर होगा। बाईसवां क्वेश्चन है, गति के नियम किसने दिया था? तो राइट आंसर दोस्तों न्यूटन हो जाएगा। गति के नियम किसने दिया था? न्यूटन ने। तेईसवां क्वेश्चन है आपका, भारत का बर्ड्समैन किन्हें कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर सलीम अली को, यानी कि सी राइट आंसर होगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? दोस्तों चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हरगोविंद खुराना ने, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? तो पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गैलीलियो ने, यानी कि राइट आंसर इज डी. छब्बीसवां क्वेश्चन है, लाइसोसोम की खोज किसने की? छब्बीसवां क्वेश्चन राइट आंसर हो जाएगा सी डी दुबे, यानी कि राइट आंसर आपका हो जाएगा बी राइट आंसर। सत्ताईसवां है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था?
तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डार्विन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तुलास ने, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। उनतीसवां क्वेश्चन है, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लियो ल्यूवेन हॉक, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा बी। तीसवा क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, यानी कि right answer is option A. इकतीसवां क्वेश्चन है, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक ने, यानी कि ए राइट आंसर होगा। बत्तीसवां क्वेश्चन है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा बेंटिंग एवं बेस्ट ने, यानी कि right answer is B. Gamma किरण की खोज किसने की? तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पॉल विलार्ड ने, यानी कि राइट आंसर इज डी. दोस्तों आपका थर्टी फोर क्वेश्चन क्या कह रहा है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो लुइस पाश्चर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीसवां क्वेश्चन है, प्राकृतिक वर्ण का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों पैंतीसवें का क्या हो जाएगा? चार्ल्स डार्विन, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा पैंतीसवें का। ठीक है भाई, तो पैंतीस क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं सबसे पहले तो यही बता दीजिए।